अल्दो तेजस अपनी क्लास में one of the best fighter jets है लेकिन इंडियन नेवी एरक्राफ्ट केरियर ओपरेशन्स के लिए तेजस को reject कर चुकी है तो इंडियन नेवी ने ऐसा क्यों किया और रीसेंटली तेजस की जगा रैफैल मरीन को क्यों select किया देखिये तेजस एक single engine fighter jet है और single engine की वजह से एरक्राफ्ट केरियर के short runway से take off करने के लिए तेजस को extra thrust produce करनी पड़ती है जिसकी वजह से काफी ज्यादा fuel burn हो जाता है और take off के time पर ज्यादा fuel burn करने के कारण एरक्राफ्ट की operable range काफी कम हो जाती है इसलिए नेवी को twin engine jet की जरूरत है और इसलिए ADA and DRDO twin engine deck based fighter को produce करने में लगी है जो 2032 तक नेवी में induct हो जाएगा और जब तक ये fighter research and development में है तब तक के लिए नेवी Russian made MiG-29 के और Rafale Marine operate करेगी